अमेरिकी विदेशी विभाग ने यूक्रेन में अमेरिकी दूतावास में तैनात अमेरिकी परिवारों को वापस आने के निर्देश दिए हैं। इससे ये तो जाहिर होता है कि अमेरिका रूस के द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण किए जाने की एक संभावना मानकर चल रहा है। अगर हम एसोसिएटेड प्रेस की एक रिपोर्ट की बात माने तो रूस ने लगभग एक लाख सैन्य बलों की तैनाती यूक्रेन के उत्तरी भाग में कर दी है। इसके अलावा बहुत सारे सैन्य उपकरण भी रूस जो है यूक्रेन के बॉर्डर पर स्थानांतरित कर रहा है। रूस और यूक्रेन का विवाद ये एक लंबे समय से चर्चा का विषय बना हुआ है और हाल ही में इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनको न्यूज़पेपर ने कवर किया है, तो इसीलिए आज हम इस मुद्दे पर चर्चा कर रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं कि न्यूज़पेपर में इस मुद्दे के बारे में क्या कुछ कहा जा रहा है। देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि US offers no concession in response to Russian demands, यानी कि रूस ने जो डिमांड्स की थी उन पे अमेरिका कोई भी राहत देने के मूड में नहीं है। ये 27 जनवरी की ही न्यूज़ है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए क्या-क्या आपको इस टेंशन के बारे में जानना चाहिए, इसके बारे में एक आर्टिकल दिया गया है और ये भी 27 जनवरी का ही आर्टिकल है। इसके बाद अल जजीरा में एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया था जिसमें यूक्रेन रूस क्राइसिस को काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया था। आज के इस वीडियो में इन सभी न्यूज़पेपर के पॉइंट्स को लेकर एक कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस करने की कोशिश हम लोगों की तरफ से की गई है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले हम इस वीडियो में 1991 की हिस्ट्री में पहुंच जाते हैं। देखिए, आज की वीडियो में हम हिस्ट्री की सैर करने वाले हैं और हम फ्लैशबैक से प्रेजेंट में और प्रेजेंट से फ्लैशबैक में जो है बार-बार जंप करने वाले हैं, तो थोड़ा अटेंटिव आप रहकर समझिएगा। 1991 में यूएसएसआर का देखिए जो यूक्रेन था वो पार्ट था और ये जो मैप है ये यूएसएसआर के मैप को जो है रिप्रेजेंट करता है। 1991 में यूएसएसआर के अंदर फूट पड़ गई, ये टूटकर अलग हो गया और 15 देशों के अंदर विभक्त हो गया। उन कंट्रीज के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। इसके साथ ही जो यूक्रेन था, जो हमारी आज की वीडियो के लिए इम्पॉर्टेंट है, जो कि कुछ इस तरह की लोकेशन के साथ रूस से जुड़ा हुआ है, ये भी अलग हो गया। हालांकि 1991 के बाद भी यूक्रेन के साथ रूस के जो संबंध थे वो दोस्ताना थे और इसके अलावा एक बहुत बड़ी जनसंख्या यूक्रेन में आज भी यूक्रेनी भाषा के अलावा रूसी भाषा को भी बोलती है। इसके अलावा देखिए यूक्रेन की एक बहुत बड़ी आबादी बहुत अच्छे कल्चरल टाइज जो है रूस के साथ सेलिब्रेट करती है। खासकर यूक्रेन का जो पूर्वी हिस्सा है वो रूस के साथ अपने जुड़ाव के समर्थन में हमेशा रहता है। आगे हम इस पर थोड़ा डिटेल से बातचीत करेंगे। तो ये तो थी 1991 की कहानी। अब सीधे आप जंप कर जाइए 2013 में, क्योंकि इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए कि आज के टाइम में एक युद्ध जैसी स्थिति कैसे पहुँच गई है, हमें थोड़ा सा 2013 और 14 को रिवाइंड करना पड़ेगा। 1991 में संबंध अच्छे थे, दोस्ताना थे, उसके बाद 2013 में क्या हुआ? देखिए यूक्रेन की जनसंख्या आर्थिक समृद्धि के लिए यूरोपियन संघ के साथ अपने जो संबंध है उनको मजबूत करने के पक्ष में थी। वहाँ की तत्कालीन सरकार एक समझौते पर यूरोपियन संघ के साथ बातचीत भी कर रही थी, लेकिन वहाँ की जो गवर्नमेंट थी वो रूस के समर्थन में थी और रूस भी खुला समर्थन जो है यूक्रेन की गवर्नमेंट को देता था। तो वहाँ के जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे, राष्ट्रपति विक्टर यानुकोविच, उन्होंने यूरोपियन संघ के साथ जो सौदा होने वाला था उससे बैकआउट कर लिया, जिसकी वजह से वहाँ की जनसंख्या जो है वो सड़कों पर उतर आई और एक विद्रोह जो है वहाँ देख जो है होने लग गया। ये विद्रोह, ये हिंसक झड़पें धीरे-धीरे एक मूवमेंट में बदल गए और राष्ट्रपति विक्टर को अपने देश को छोड़ना पड़ा। इस परिस्थिति का फायदा जो है रूस ने उठाया और रूस ने क्या किया, वहाँ का जो क्रीमियाई पेनिसुला था उस पर अपना कब्जा कर लिया। इसको हम मैप के थ्रू समझते हैं। आ जाइए यहाँ पे, जब यूक्रेन रूस से हो, अलग होकर आज़ाद हुआ था तो कुछ इस तरह का मैप जो है यूक्रेन का था। लेकिन जब राष्ट्रपति ने वहाँ पे अपने देश को छोड़ दिया और वहाँ एक क्रांति की स्थिति बन गई, तो देखिए रूस ने वहाँ पर पीस एस्टैब्लिश करने के लिए अपनी सेना को भेजा और जो ये वाला हिस्सा था जो आपको भी ऑरेंज कलर में यूक्रेन का हिस्सा दिखाई दे रहा है, इस पर अपना कब्जा कर लिया। ये देखिए अब यहाँ पर ग्रीन कलर में ये रूस का हिस्सा बनकर आ गया है। ये रूस ने किया कैसे? क्या रूस ने सीधे सेना भेजी और इस पे हड़प लिया? नहीं, रूस ने वहां पर एक जनमत संग्रह करवाया और इस जनमत संग्रह में 97% लोगों ने जो है रूस के साथ जाने पर अपना मत प्रदर्शित किया और ये क्रीमियाई पेनिसुला इस सिचुएशन से इस सिचुएशन में पहुंच गया। अब हम सोचते हैं कि आखिर इतने सारे लोगों ने रूस के साथ जाना क्यों फेवर किया। अब हम 1991 से भी बहुत पहले की हिस्ट्री में पहुंच जाते हैं। वहाँ पर एक तातार समुदाय देखिए यूक्रेन में रहता था।
जब यूएसएसआर का ये हिस्सा था तो उस समय तातार समुदाय पर काफ़ी अत्याचार किए गए, उनको यातना कैंपों में रखा गया और देश से निष्कासित कर दिया गया। उसकी जगह रूसी पॉपुलेशन को जो है वहाँ पर स्टैब्लिश किया गया। वही रूसी पॉपुलेशन, वही रूस की जनसंख्या बोलने वाली एक बड़ी जनसंख्या, उसने जो है रूस के साथ रहने के लिए वोटिंग की। लेकिन क्या इंटरनेशनल जो संगठन है या देश है उन्होंने इस वोटिंग को इतनी आसानी से मान लिया? जी नहीं। जो यूनाइटेड नेशन है वो इस वोटिंग को नहीं मानता है, इसको मान्यता नहीं देता है, क्योंकि उन लोगों का ये कहना है कि इस तरह की सिचुएशन के लिए रूस ने वहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ की है। लेकिन फाइनली सिचुएशन ये बन गई है कि ये हिस्सा जो है रूस का बन गया है। तो इसके क्या इम्प्लीकेशन हुए? क्या जो संसार है या वर्ल्ड है वो चुप बैठा रहा? जी नहीं। इसकी वजह से रूस जो है, जो पहले जी एट था उससे निकल गया और अब ये जी सेवन में जो है बदल गया। यानी कि ये संस्था जो कि आठ बड़े देशों से मिलके बनती थी, इससे रूस को निकाल दिया गया। इसके अलावा रूस पर आर्थिक प्रतिबंध, इकोनॉमिक सैंक्शन भी लगा दिए गए और रूस की अर्थव्यवस्था को एक काफ़ी बड़े झटके से जो है उबरना पड़ रहा। इसके बाद देखिए, अगर ये सब कुछ हुआ था, क्रीमिया पेनिनसुला पर उसने कब्जा कर लिया और उसके बाद वर्ल्ड की तरफ से भी जो है एंटी रिएक्शन में कुछ चीज़ें की गई, तो अब रूस को आखिर ऐसा क्या लगा कि रूस ने जो है फिर से प्रॉब्लम्स क्रिएट करनी शुरू कर दी। इसके पीछे देखिए दो रीज़न आते हैं। उन दो रीज़न को समझने से पहले वापस 2013 और 2014 में चलते हैं, जहाँ पे रूस ने क्रीमियाई पेनिनसुला पर कब्जा किया था। देखिए अब हम दो, दो गुट हो गए। एक गुट तो हुआ वो जो वहाँ की गवर्नमेंट का था, वो लोग थे जो रूस को आ, के साथ जुड़ने के लिए आ, एक तरीके से सहमत नहीं थे और अपनी सॉवरेनिटी को बना के रखना चाहते थे। दूसरा गुट वो था जो रशियन सेपरेटिस्ट पीपल के नाम से जाना जाता है, जो Russia के साथ मिलना चाहता था। और जैसे ही रूस ने क्रीमियाई पेनिनसुला पर कब्जा किया, वैसे ही देखिए इसका जो ये पूर्वी क्षेत्र था इसमें जो है विद्रोह होने शुरू हो गए और इन लोगों ने रूस के साथ मिलने की डिमांड करनी शुरू कर दी। ये जो एरिया है इसको डोनबास का एरिया बोलते हैं और इस डोनबास के एरिया में दो अर्ध राज्य जो है सामने निकल कर आए। उनके क्या नाम है? पहला नाम है डोनेट्स्क और दूसरा नाम है लुहांस्क रिपब्लिक। ये दोनों ही नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि prelims में सीधे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
तो जो पूर्वी यूक्रेन था, इसका डोनबास एरिया, जैसे इसको क्रीमिया पेनिनसुला बोला जाता है ना, इसी तरह इस एरिया को डोनबास का एरिया माना जाता है। यहाँ पर दो अर्धराज्य पनप पनप गए, एक डोनेट्स्क और एक लुहांस्क। और यहाँ पे लगातार सेपरेटिस्ट जो हैं वो गृह युद्ध की सिचुएशन में है यूक्रेन की मिलिट्री के साथ, और एक सिविल वॉर की सिचुएशन जो चल रही है। और इंटरनेशनल कम्युनिटी Russia पर ये आरोप लगाती है कि हाइब्रिड वॉर जो है रूस ने वहाँ पर चला रखा है, जहाँ पर रूस के ही द्वारा भेजे गए लोग यूक्रेन की तरफ से जो है यूक्रेन में ही लड़ रहे हैं। थोड़ा सा इसको और समझते हैं। देखिए यहाँ पर ये वो वाला एरिया दिखाया गया है येलो कलर से, जो सेपरेटिस्ट हेल्ड वाला एरिया है। अब इसमें भी देखते हैं कैसे फेस ऑफ की एक सिचुएशन बन रखी है। जो ब्लू कलर का ये एरिया दिखाया हुआ है, ये वो एरिया है जो सेपरेटिस्ट के द्वारा फिलहाल कंट्रोल किया जा रहा है। जो ग्रीन वाला एरिया है ये वो एरिया है जो फिलहाल वहाँ की मिलिट्री के द्वारा हेल्ड किया जा रहा है। इसके अलावा ये जो दो बाउंड्री लाइन दिखाई गई है जो एक तरीके से फेस ऑफ की सिचुएशन को दिखाती है और साथ में एक बफर जोन जो है बताती है। ठीक है, तो इस मैप से आप समझ सकते हैं कि सेपरेटिस्ट और वहाँ की मिलिट्री कैसे आमने सामने है और सचमुच में एक हाइब्रिड वॉर, एक सिविल वॉर की सिचुएशन यूक्रेन जो है फेस कर रहा है और जहाँ कहीं ना कहीं रूस का डायरेक्ट हाथ है। ठीक है, तो ये तो हमने समझा कि टेंशन्स कैसे जो है शुरू होनी शुरू हुई। इसके बाद देखिए 2015 के आसपास कुछ बातचीत शुरू हुई और एक पीस अकॉर्ड पर साइन किए गए। 2015 में मिन्स्क टू के नाम से एक शांति समझौता साइन हुआ और जिसमें सीज फायर पे सहमति बन गई। जब सीज फायर में सहमति बन गई थी, क्रीमिया पेनिनसुला पे रूस का कब्जा हो गया था और चीज़ें फिर से नॉर्मलसी की तरफ आ रही थी, तो अब क्या हो गया कि रूस जो है फिर से एक आक्रामक मुद्रा में आ गया है। इसके पीछे दो रीज़न है। पहला जो रीज़न है वो है वाटर का। देखिए, जब इस क्रीमियाई पेनिनसुला जो है यूक्रेन का हिस्सा था तो ये एक वाटर रिच एरिया था, पानी की यहाँ पे कोई कमी नहीं थी। क्यों? क्योंकि जो रिवर डाइनपर है इससे जो है एक कैनाल के द्वारा इसको प्रॉपर वाटर की सप्लाई होती रहती थी। लेकिन जब Russia के द्वारा इस पे कब्जा कर लिया गया तो यूक्रेन ने इस वाटर सप्लाई को जो है बेसिकली रोक दिया। इसकी वजह से इस एरिया में पानी को लेके प्रॉब्लम फेस होने लगी। पुतिन ने एक मीटिंग भी बिठाई थी जहाँ पे उन्होंने लोकल अथॉरिटीज़ को इस प्रॉब्लम को ना टैकल करने की वजह से काफ़ी अच्छी खासी डांट भी पिलाई थी।
यहाँ की अथॉरिटीज़ ने यूक्रेनियन गवर्नमेंट के साथ पानी को खरीदने की भी कोशिश की, लेकिन यूक्रेन की गवर्नमेंट ने मना कर दिया, जिसकी वजह से रूस जो है नाराज़ है। ये तो था पहला रीज़न कि वाटर क्राइसिस। दूसरा क्या रीज़न है? दूसरा है जो जॉन बिडेन है उनका प्रेसिडेंट बन जाना। देखिए रूस जो है वो बेसिकली जो बिडेन है उनके प्रेसिडेंटशिप को नहीं चाहता था और वो एक तरीके से उम्मीद कर रहे थे तथाकथित रूप से कि ट्रंप ही दोबारा सत्ता में आएँगे। जब बिडेन प्रेसिडेंट बन गए तो सारे जो दूसरे कंट्रीज थे उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया बिडेन को, लेकिन रूस ट्रंप का सपोर्ट करते रहे। ट्रंप जब ये कह रहे थे कि इलेक्शंस में कुछ घपलेबाजी हुई है और वो इस वोटिंग को नहीं मानते हैं, और जब तक इलेक्शन कमीशन ने इस बात को साफ नहीं कर दिया कि इलेक्शन फेयर थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब तक वो जो है ट्रंप का ही सपोर्ट करते रहे। ये एक रीज़न था। तो इसी रीज़न के अंदर एक और बात हो जाती है, जो बिडेन है उनका जो फुल डे था ऑफिस में पहला, उसमें ही उन्होंने रूस के ऊपर काफ़ी आक्रामक तेवर अपने दिखाए। उन्होंने चार बातें सामने रखी और उन चार बातों के थ्रू उन्होंने रूस पर डायरेक्ट अटैक किया। उन्होंने क्या बोला? पहला उन्होंने ये कहा कि जो रूस है वो एक्चुअली अफगानिस्तान में अपनी स्थिति बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर रहा है और वो कहीं ना कहीं पीस टॉक को सक्सेस नहीं होने दे रहा है। दूसरा उन्होंने बोला कि रूस ने अमेरिका के इलेक्शन में डायरेक्ट इंटरफेरेंस करने की कोशिश की है। तीसरा उन्होंने बोला कि अमेरिका में जो सोलर विंड अटैक हुए थे, जो एक इलेक्ट्रिसिटी का पूरा ब्लैकआउट हो गया था वहाँ पे करीब नौ महीने पहले, तो उसके पीछे भी रूस का हाथ था। चौथा उन्होंने आरोप लगाया कि रूस में अपोजिशन के जो लीडर है, जो डेमोक्रेसी को फेवर करते हैं, जिनका नाम है एलेक्सी, उनको रूस ने जो है जहर दिया है। ये चार उन्होंने मुद्दे उठाए और रूस पर डायरेक्ट अटैक किया, जिसकी वजह से रूस जो है नाराज़ हुआ। और ये दो मोटे रीज़न है जिसकी वजह से रूस ने एक आक्रामक जो है मुद्रा ली और उसने यूक्रेन के बॉर्डर पे अपनी जो है सेना को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया। आज ही के न्यूज़पेपर में मैंने एक न्यूज़ पढ़ी है कि रूस ने वेनेजुएला में भी अपनी जो है सेना भेजने की बात की है और ऐसा वो अमेरिका पर दबाव बढ़ाने के लिए कर रहा है, क्योंकि वेनेजुएला अमेरिका का एक विरोधी देश माना जाता है। हालांकि ये न्यूज़ अभी इतनी डेवलप नहीं हुई है, सिर्फ एक जस्ट आप कह सकते हैं इंफॉर्मेशन के रूप में सामने आई है। तो ये तो वो रीजंस थे जिनकी वजह से रूस इतना अटैक के मोड में है। अब हम समझते हैं कि आखिर रूस की रुचि क्या है इस यूक्रेन में कि वो एक तरीके से इकोनॉमिक सेंक्शन भी झेल रहा है लेकिन फिर भी बाज नहीं आ रहा है। इसके पीछे भी कुछ रीज़न है। पहला रीज़न तो ये है, देखिए यूक्रेन नाटो का एक मेंबर बनना चाहता है और रूस नहीं चाहता कि यूक्रेन नाटो का मेंबर बने। ये नाटो क्या है? नाटो एक सैन्य संगठन है जहां पर कुछ देश, लगभग 30 देश हैं जो मेंबर बनकर रहते हैं। अगर कोई कंट्री उन 30 देश में से किसी एक पर भी अटैक कर देती है तो उसको उन तीसों देश पर जो है अटैक माना जाता है। यूनाइटेड नेशन एक लीडर के रूप में इस संगठन में जो है रहता है और ये 30 के 30 देश मिलके जो है फिर उसका सामना करते हैं। ये देखिए येलो कलर से जो भी कंट्रीज दिखाए गए हैं ये नाटो के मेंबर है। यहाँ पे ये देखिए यूक्रेन है, ये अभी नाटो का जो है मेंबर नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो ये यूक्रेन है, अगर ये नाटो का मेंबर बन जाएगा तो एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रैटेजिक लोकेशन जो है रूस की वो खतरे में पड़ जाएगी। इसको हम समझते हैं। देखिए नेक्स्ट मैप पे आइए, ये है Russia का एक पिंक कलर में जो दिख रहा है बॉर्डर, ठीक है। जो ब्लू कलर के बॉर्डर्स आपको दिख रहे हैं ये बेसिकली नाटो के जो सहयोगी मेंबर्स हैं उनका है। इसके बीच का ये वाला जो एरिया है, ठीक है, बेलारूस तो पहले रूस का फ्रेंड है ही, ये वाला जो एरिया है यूक्रेन का जो हिस्सा है, यहाँ पे देखिए ये एक बफर का काम करता है इन नाटो सहयोगी यूरोपीय देशों के बीच में और रूस के बीच में। अगर ये भी नाटो का मेंबर बन जाता है तो एक बहुत स्ट्रेटेजिक क्वेश्चन, एक बफर जो है रूस खो देगा और कहीं ना कहीं उसके बॉर्डर और ज़्यादा अनसेफ हो जाएंगे। साथ में अगर वो कल को यूक्रेन पे कोई कार्रवाई करता है तो वो कार्रवाई नाटो के सारे सदस्यों पे मानी जाएगी, उसको 30 के 30 देशों को जो है फेस करना पड़ेगा। तो पहला तो जो है रीज़न ये है कि रूस जो है नाटो की मेंबरशिप यूक्रेन को ना दी जाए ऐसा चाहता है। दूसरा रूस क्या चाहता है? दूसरा रूस ये चाहता है कि नाटो की जो मिलिट्री की एक्चुअली एक एक्सपेंशन है, पहुंच है, उसको 1997 के लेवल से पहले पे ले ले आया आए, यानी कि जो मिलिट्री पर्सनल्स आपने अपने अपने डिप्लॉय किए हुए हैं उनकी संख्या को कम कर दिया जाए, ऐसा रूस चाहता है और नाटो के फर्दर एक्सपेंशन पे जो है वो रोक लगाने की मांग करता है। लेकिन हमने एकदम वीडियो के स्टार्टिंग में न्यूज़ देखी थी कि अमेरिका ने इस तरह के कंसेशन देने से मना कर दिया है, क्योंकि नाटो का जो उद्देश्य है ये उसके ही खिलाफ जाता है। नाटो कहता है कि हर देश के पास ये अधिकार है कि वो अपने फ्यूचर के लिए एक चॉइस रखता हो, लेकिन अगर नाटो मेंबर ये मान लेंगे कि हम यूक्रेन को सम्मिलित नहीं करेंगे तो एक तो यूक्रेन के चॉइस के अधिकार पे इससे जो है आप कह सकते हैं मुश्किल होती है। दूसरा क्या है, इससे रूस की शक्ति बढ़ी हुई नजर आती है जो कि अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा। तो रूस ये चाहता है। अब एक बात हम और समझते हैं कि रूस के इतने इंटरेस्ट क्या है यूक्रेन के अंदर कि आप लगातार जो है ये मुद्दा न्यूज़ में बना ही रहता है, रूस काफ़ी ज़्यादा जो है आगे बढ़कर यहाँ काम कर रहा है। पहली बात तो वही कि नाटो का मेंबर ना बने ताकि रूस की अपनी एक स्ट्रैटेजिक लोकेशन सेफ रहे। दूसरी चीज़ क्या है, देखिए यूक्रेन में विश्व की एक चौथाई काली मिट्टी जो है मिलती है। ये काली मिट्टी नॉर्मल मिट्टी से काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ होती है और इसकी वजह से रूस जो है अनाज का एक बहुत बड़ा निर्यातक देश है और इसको यूरोप का ब्रेड बास्केट भी बोला जाता है। अगर यूक्रेन पे रूस का अब कब्जा हो जाए तो यूरोप के ब्रेड पे एक तरीके से उसका कब्जा हो जाएगा और ये उसकी डिप्लोमेसी में जीत होगी। तीसरा रीज़न क्या है कि जो ब्लैक सी है, वापस से आते हैं देखिए मैप पे अपने, देखिए ये जो है यहाँ पर ब्लैक सी की लोकेशन दिखाई गई है, ठीक है। इस ब्लैक सी में काफ़ी अच्छी जो बंदरगाह है वो यूक्रेन के पास है। अभी जब क्रीमियाई पेनिनसुला पर रूस ने कब्जा कर लिया तो यहाँ पर देखिए सिवास्पोल करी एक बंदरगाह थी, इस पे रूस ने कब्जा कर लिया है और अब ये रूस की एकमात्र बंदरगाह है जो सर्दियों में नहीं जमती और पूरे साल खुली रहती है। ये अजोव सी है और ये देखिए ब्लैक सी की इतनी अच्छी कोस्ट लाइन पर जो है रूस का कब्जा हो जाएगा अगर यूक्रेन पर कब्जा उसका हो जाता है। तो ये जो है रूस के इंटरेस्ट है। इसके अलावा देखिए जो रूस है वो फाइटर जेट को एक्चुअली एक्सपोर्ट करता है और उसके पार्ट जो है बहुत सारे वहीं से भारत खरीदता है और रूस से भी खरीदता है। अगर इन दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है तो उस फायर जेट के मार्केट पे भी प्रभाव पड़ेगा। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गैस के बहुत अच्छे भंडार हैं यूक्रेन के अंदर और रूस ने जब क्रीमियाई पेनिनसुला पर कब्जा कर लिया तो यूक्रेन गवर्नमेंट की ऑफिशियल स्टेटमेंट थी कि यूक्रेन के करीब मोर देन 50% गैस के जो एरिया था उस पर रूस का कब्जा हो गया है। तो ये कुछ पॉइंट है। एग्रीकल्चर में जो है एक तरीके से विश्व का आप कह सकते हैं लीडर है यूक्रेन। दूसरा आप कह सकते हैं कि नाटो का मेंबर ना बने। तीसरा आप कह सकते हैं कि ये फाइटर जेट वगैरह की जो प्रोडक्शन होती है, ठीक है। चौथा आप कह सकते हैं कि गैस के जो बड़े-बड़े भंडार हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से रूस की बहुत ज़्यादा रुचि है यहाँ पे, और रूस नहीं चाहता कि यूरोपियन कंट्रीज उस गैस के भंडारों पर अपना कब्जा कर ले, इसीलिए वो आगे बढ़कर अटैक के मोड में खेल रहा है, ना कि डिफेंस के मोड में। तो एक पूरी हिस्ट्री थी जो हमने समझी कि 1991 से लेके एक फ्रेंडली रिलेशन चल रहे थे, 2013 से रिलेशंस में खटास आनी शुरू हुई, 15 के आसपास एक पीस अकॉर्ड साइन हुआ और उसके बाद फिर से अभी जो है टेंशन्स काफ़ी एस्केलेट हो गए हैं और सिचुएशन यहाँ तक पहुँच गई है कि युद्ध के आसार दिखाई दे रहे हैं। अब हम समझते हैं कि आखिर इस सब का भारत पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहले बात तो देखिए, भारत में ऑयल क्राइसिस आ सकता है। अगर रूस जो है नेचुरल गैस की सप्लाई बंद कर देता है यूरोपियन कंट्रीज़ को, या फिर रूस के ऊपर कोई इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा दिए जाते हैं, तो उसकी वजह से ऑयल के रेट बढ़ जाएंगे और ऑयल के रेट बढ़ने किसी भी कंडीशन में भारत के लिए अच्छे नहीं हो सकते। दूसरा, भारत के सामने डायलेमा आ जाएंगे काफ़ी सारे हैं, जिसमें से पहला ये हो जाएगा, अगर वो रूस से नेचुरल गैस नहीं खरीदता है तो नेचुरल गैस महंगी हो जाएगी भारत के लिए, अगर खरीदता है तो उस पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगने का डर रहेगा। दूसरा देखिए डायलेमा क्या आता है कि रूसी और चाइनीज एक नेक्सस बन सकता है। देखिए, चाइना भी एक्सपेंशनवादी नीति का जो है एक तरीके से पालन करता है और ताइवान में रश चाइना का जो एक्सपेंशन है इसको रूस सपोर्ट कर सकता है और रूस के यूक्रेन वाले एक्सपेंशन को चाइना सपोर्ट कर सकता है और इनके बीच में एक नेक्सस बन सकता है। तो भारत का एक बहुत अच्छा फ्रेंड रूस जो है वो चीन के ज़्यादा करीब जा सकता है। भारत देखिए, रूस भारत का एक बहुत अच्छा दोस्त रहा है, लेकिन अगर चीन और रूस का एक नेक्सस बन जाता है तो भारत के लिए डिप्लोमेटिक रिलेशन में एक मुसीबत हो जाएगी। इसके अलावा तीसरा अगर आप देखेंगे तो भारत अमेरिका डायनामिक्स पे भी फर्क इससे देखने को मिलेगा। देखिए, अमेरिका एक ऐसा पार्टनर है इंडिया का जो चीन की विदेश नीति को बैलेंस करने के काम आता है। इंडो पैसिफिक रीजन पे अमेरिका का दबदबा रहता है तो चीन की शक्ति थोड़ी बैलेंस होती है और भारत के हित उससे सदते हैं। लेकिन अगर रूस और चीन फ्रेंड बन जाएंगे और अमेरिका उनके खिलाफ चला जाएगा तो इन तीनों कंट्रीज़ के साथ कैसे अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को मैनेज किया जाएगा, ये एक चिंताजनक स्थिति भारत के सामने हो जाएगी। तो भारत पर देखिए इसका कहीं ना कहीं डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। अब हम जानते हैं इस पूरी कहानी को समझने के बाद कि रीसेंट डेवलपमेंट्स क्या चल रहे हैं। तो पहली बात तो देखिए, जो रूस का सहयोगी देश है बेलारूस, जो वहाँ की एक बड़ी स्ट्रैटेजिक लोकेशन पर सैन्य अभ्यास के लिए रूस के सैनिक आए थे और उम्मीद की जा रही थी कि वो अभ्यास करने के बाद चले जाएंगे, लेकिन वो नहीं गए हैं और वहीं पर हैं। और ये यूक्रेन से करीब 60 मील की दूरी पर ही बस है, इतना पास है। तो फिलहाल देखिए यूक्रेन की उत्तरी सीमा में सैनिक जो हैं रूस के आए हुए हैं। दूसरी बात मैंने आपको शुरू में बताया, एसोसिएटेड प्रेस की एक रिपोर्ट कहती है कि बहुत सारे सैन्य उपकरण और जो सैन्य बल हैं उनका जो है रूस उत्तरी सीमा पर डिप्लॉय कर रहा है। और अमेरिका की तरफ से बार बार चुनौतियां दी गई हैं। राष्ट्रपति बिडेन ने भी जो है रूस को ये कहा है कि इसके गंभीर परिणाम उनको भुगतने पड़ेंगे और उन्होंने ये भी कहा है कि वो दो फाइटर जो एक्चुअली विमान हैं उनको वहाँ पर भेजेंगे। हालांकि अगर आप वापस से स्टार्टिंग में एकदम मैप पर आ जाएं तो देखिए अमेरिका को यहाँ पर फाइटर क्राफ्ट भेजने के लिए देखिए टर्की से होकर जाना पड़ेगा। अगर अमेरिका जाता है तो उसको यहाँ से देखिए जाकर और टर्की से होकर जाना पड़ेगा। टर्की से पैसेज लेकर ब्लैक सी से अपने सैन्य उपकरणों को भेज सकता है। लेकिन टर्की के साथ अमेरिका की एक संधि है जिसमें अमेरिका को कोई भी सैन्य जो है जहाज वहाँ भेजने के लिए चौदह दिन का नोटिस पहले देना पड़ता है। और टर्की ने अभी इस बात से डिनाई किया है कि अमेरिका ने उससे इस तरह की कोई भी परमिट जो है अभी तक नहीं मांगा है। मतलब अमेरिका की तरफ से फ़िलहाल तो कोई जो है इस तरह की आ, आप कह सकते हैं फाइटर्स जेट को भेजने की या जहाज़ों को भेजने की शुरुआत नहीं की गई है। लेकिन फिर भी अमेरिका की तरफ से ये तो कह दिया गया है कि वो रूस की मांगों के सामने नहीं झुकेंगे और अगर वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं तो उनको गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। तो ये हमने जो है कंप्लीट समझा। ये देखिए सैटेलाइट इमेज है जो एक रूसी सेना की एक तरीके से अवस्थिति को दिखाती है और ये रूस की सेना जैसे धीरे धीरे यूक्रेन के उत्तरी बॉर्डर पर जा रही है उसी की इमेज दिखाई हुई है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है कि यूक्रेन Russia ये जो लाइमलाइट में रहने वाला एक मुद्दा है आपको आज की इस वीडियो में बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने कम समय में आपको ज़्यादा समझाने की कोशिश की है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे रेगुलर फॉलोअर्स हैं तो कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दीजिए। आप वीडियो या पीपीटी या पीडीएफ में किस तरह के चेंजेस चाहते हैं, आप किस तरह का या आपको क्या पसंद आया है हमारे पीपीटी में जो हमने चेंजेस किए हैं, तो आप अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।